मध्य प्रदेश के भोपाल और इंदौर में पुलिस कमिश्नर प्रणाली लागू की जा चुकी है और दोनों ही बड़े सेंटर्स पर कमिश्नर ऑफ पुलिस ने बागडोर संभाल ली है। हालाँकि अभी पुलिस कमिश्नर प्रणाली को व्यापक स्तर पर लागू करने के बहुत से फेरबदल होने हैं। वहीं नए सिस्टम के तहत संसाधनों के साथ ही अधिकारियों की पदस्थापना, कार्यालयों की स्थापना से लेकर बड़ी संख्या में पुलिस फोर्स जरूरी है, जिसे लेकर काम शुरू हो चुका है। इंदौर में नए सिस्टम में कैसे थाना प्रभारी से लेकर पुलिस अधिकारियों और जवानों की भूमिका रहेगी और किस तरह की कार्यप्रणाली होगी, इसे लेकर एक बड़ी बैठक रविवार को इंदौर में कमिश्नर ऑफ पुलिस हरिनारायण चारी मिश्र ने अधीनस्थ पुलिस अधिकारियों व थाना प्रभारियों के लिए बैठक में प्रशिक्षण से लेकर अपराधों पर लगाम कसने को लेकर विशेष दिशा निर्देश दिए गए। वहीं मीडिया से बातचीत कर कमिश्नर ऑफ पुलिस हरिनारायण चारी मिश्र ने बताया कि बैठक में मुख्य तौर पर पुलिस की दक्षता, व्यावसायिक प्रतिबद्धता के साथ ही अपेक्षाओं पर पुलिस कैसे बेहतर ढंग से काम करे, इस पर चर्चा दिशा निर्देश दिए गए हैं। वहीं उन्होंने इंदौर में रात में होने वाले अपराधों को लेकर प्रभावी ढंग से काम करने को लेकर भी निर्देश दिए। उन्होंने बताया, नाइट क्राइम को लेकर तय किया गया है कि नशे और ड्रग्स को लेकर एक हेल्पलाइन नंबर भी जारी किया जाएगा और किसी क्षेत्र में कोई समस्या आती है तो व्हाट्सएप नंबर पर लोग इसकी जानकारी डाल सकेंगे। इसके अलावा सभी इलाकों में पुलिस की विजिबिलिटी बढ़ाई जाएगी। वहीं उन्होंने बताया कि पुलिस अधिकारियों के सरकारी नंबर सार्वजनिक स्थानों पर लगाए जाएँगे। इसके अलावा नए सिस्टम के तहत प्रशिक्षण की शुरुआत को लेकर उन्होंने कहा कि इसकी शुरुआत हो गई है। एसपी और एसईपी और एडिशनल डीसीपी को प्रशिक्षण दिया जा रहा है। वहीं आने वाले दिनों में कुछ और टीमें नए सिस्टम को लेकर प्रशिक्षण देने के लिए आएँगी। रिसोर्स और फोर्स स्थापित होने के बाद आने वाले दिनों में स्वतंत्र प्रणाली के तहत काम शुरू होगा। उन्होंने माना कि आने वाले 10 से 15 दिनों में नई प्रणाली के तहत पूरी तरह से काम शुरू कर दिया जाएगा। Bureau report, art India news, Indore.
देखने के लिए पुलिस अधिकारियों को कार्य कौन सा अधिकारी का।
कार्य क्षेत्र तो बहुत स्पष्ट है, क्योंकि अभी अधिकारी सभी नहीं आ पाए हैं। आने वाले दिनों में इनकी पदस्थापना होते ही और लगभग जो कार्यालय हैं सभी अधिकारियों के लगभग तय हो चुके हैं, वरिष्ठ अधिकारियों के। कुछ कार्यालय जो हैं एसीपी लेवल पर तय होने शेष हैं, तो उनके जारी होते ही एक बार उनका पूरा फॉर्मेट, उनके मोबाइल नंबर और बाकी चीज़ें उसमें सार्वजनिक कर दी जाएंगी उनके लोकेशन के साथ में, ताकि आम व्यक्ति को सभी को पता हो। साथ ही ये भी तय किया गया है कि जो भी हमारे अधिकारी हैं सभी के पास जो सरकारी नंबर्स हैं उसको जो विजिबल जगह है, जैसे कि कॉलेज या सार्वजनिक जगह या विभिन्न तरह के ऐसे जगह जहाँ पे आराम से विजिबल हो और आम आदमी की ज़रूरत पड़ सकती हो, ऐसे साइन बोर्ड पर भी इन नंबरों को प्रदर्शित किया जाएगा।
प्रशिक्षण को लेकर।